पती की गिरफतारी का हुआ विरोधस्ताने निवासियों ने फरजी तरीके से फसाने का लगाया आरो योग मौलीं जी का शिकार ग्रामिडियों ने लाठी टेंडों से पीट करकी हत्या करिता के रावानूचन जी की जैनती समारूर रामचिद्र सस्वती बिद्या मंदिर में किया गया योजन पुलिस को में लिए बड़ी सफलता शराब शाब इमारी में तेन आरोपियों को किया गया गिरफतार जैरीली शराब को लेकर लोजपा की कारे करता हूं बे आकरोश की कारे करता हूं यसे भी तीश का फुका पूतला नमश्कार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी और मैं हूँ आपके साथ नंदिनी यादो वक्त हो चुका है बिहार की खबरों का रुख करते हैं खबर की और नरकटिया गंच नगर परिशत के निर्वरतमान सभापती राधे शाम टिवारी के गिरफतारी के विरोध में एस्थानिये निवासियों ने पोखरा चौक मंदिर परिसर में इकत रहोकर जमकर नारे बाजी की उन्होंने कहा कि नर्वर्तमान सभापती राधेश्याम तिवारी को गलत तरीके से हत्याकान में फसा कर उनके साथ अपराधियों के जैसा बढ़ताव किया जा रहा है SDPO कुंदन कुमार पर राजिस्त हत्याकान में गलत तरीके से गरफतार करने का आरोब लगाया गया साथी इस्तारी निवासों निशेत्र में बढ़ रहे अपराधि घटनाओं पर भी चिंता व्यक्त की पुलिस अस्टैसन के बहुत दूर नहीं राजिस्त सिवासों के हत्या लेकिन वहाँ पुलिस को पहुंचने में उतना बिलंब जो हुआ इसके पीछे क्या क्या है रूपसरी बात है कि जो मुख्य की नामिक अभी पिछा उनमें कोई नहीं पकड़ाया उसके पाहे लेकिन भागलपूर के कहल गाउं सनोखर में एक शादी शुदा महिला से मिलने आये युवक की ग्रामिडों ने चोर समझ कर लाठी डंडों से पीट कर हत्या कर दी मॉबलिंचिंग की सूचना पर पहुँचे एस्टीपियों शिवानन से ने युवक की पहचान नितिश कुमार के रूप में की और गाउं में भारे पुलिस बल लगाने के निर्देश जारी किये गये पुलिस अधिक्षक ने बताया कि ग्रामिडों ने युवक को चोर समझ कर पिटाई की है लेकिन महिला के पती ने अवैस संबद का आरोप लगाया है उन्होंने पूरी घटना की क्रम जाच कर आरोपियों के खिलाफ सकत कारवाई की जानकारी दी लोग का कहना था कि चोरी करने के लिए घुसे थे ये तक कि परीजन है उनका कहना था कि वहाँ किसी महिला से संबंद था इस कारण से गये थे उसमें जल्दी हम लोग आप लोगों को ब्रीफ करेंगे और डिटेल जैनकारी लेकर थे खबर बेतिया से जहां हर साल 22 दिसंबर को राष्ट्य गड़ित दिवस की रूप में गड़ित तक रामानुजन जी की जैनती मनाई जाती है वही इस उसर पर नरकटिया गंज में रामचंद सरस्वति विद्धा मंदिर में गड़ित तर प्रदशनी का आयूजन किया गया और इस दोरान छात्र छात्राओं ने प्रदशनी के माध्धम से प्रकृतिक आपदा गड़ित के फॉर्मूला पर्यावरर संकर जैसी कई एहम मुद्धों पर अपने प्रोजेक्ट से लोगों को अपनी तरफ आकरशित किया गया स्री निवास रामानुजन के जन दिवस के अंसर पर भारत वर्ज के महान गनीता के हैं गनीत के चत्रों का महान दूर्दान है इद्या भार्ति एक भार्ति शिक्शा सवर्थां जिसको गनीत कठील विशे के रूप में जो समाज में एक ब्रहामती है इसको सरव और सहर बनाने के लिए बच्चों में उफ्साह फैदा करते और गनीत के फर्मुने गनीत की आकिर्टिया गनीत के जीवन जर्म से लेके मृत्यू परियां गनीत के कितने प्रकारबियों खबर पशिम चंपारड बेतिया से है जहान अरकटिया गन्ज के सिकार पुरो पुलिस ने शराब मामली में अलग-अलग जगों पर शापे मारी करती लोगों को गरफतार किया जसके बाद पुलिस ने शराबियों पर कारेवाई करते हुए मामले की जाश रू की खबर बेतिया से है जहान दिंद्याल अत्योंदर योजना के रास्टे शहरी आजिवी का मिशन के स्वरोजकार कारेक्रम घटक के अंतरगत गठित टास्क फोर्स कमेटी बैठक की गई नगर परिशत राम नगर सभागन में कारेपालक पदाधिकारी के प्रतिनीधी के अध्यक्षुता में आयोजित की गई बतादे इस बैठक में नगर मिशन प्रबंधक द्वारा योजना के स्वरोजकार कारेक्रम घटक पर प्रकाश जालते हुए उपास्यत बैंकर से बैं अध्यक्रम घटक के अंतरगर तास्क फोर्स की बैठक का आयोजन किया गया था जिसमें जो है जो निकाय अस्तर पे हमारे आवेधन सहरी गरी लागू का सताईसा अवेधन प्राप था वो टास्क पोर्स समयटी जो गठित है यहां पर उसके द्वारा सक्ट्यापन करके बै रुकते हैं छोड़े से ब्रेक लिए बने रहे हैं हमारे साथ देखते रहे हैं प्राइम टीवी क्या आप घर बैठे कुछ खरीदना चाहते हैं? क्या आप खोच रहे हैं विश्वसनी e-store? तो देर किस बात की? अभी लॉगिन करें skbmarket.in. skbmarket.in देश का सबसे तेजी से बढ़ता ओनलाइन शॉपिंग और सर्विस प्लेट फॉर्म है आपके skbmarket.in से अग तक 3 लाग से ज़ादा संतुस्ट ग्राहक जुड़ चके हैं हमारा देश इना केवल उत्पात बेचना है बलकि आत्म निर्भर भारत का निर्मार्व करना है हम अपनी e-sevah गतिविद्या यानी ओनलाइन व्यवसाय को अब अंतर राश्ट्रे स्तर पर पहुँचाने जा रहे हैं skbmarket.in शॉपिंग सुकून के साथ 83 दिगजों से जानेंगे राजनीतिक दावपेज अफसर शाहों से मिलेगी अंदर की जनकारी तांसर से लेकर विढ़ायक तक आईयस से लेकर IPS तक सबसे होगी बार शक्सियात शनीवार और रवीवार शाम साथ बजे सिर्फ प्राइम टीवी पर देखे बाद स्वागत है आप सबका खबर नालंदा से है जहां कत्री सराय थाना शित के जाजो बिगहा गाउं के पास बदमाशों ने ज्वैलेस की दुकान में शर्टर तोड़ कर 30 किलो चांदी एक किलो सोना अनुमाने तक कीमत 30 लाख और 50 हजार रुपे नगदी लेकर फरार हो गए और बदमाशों ने इस दौरान चोकिदार को बंधक बनाते हुए उसके साथ मार पीट कर खायल कर दिया वही पुलिस को सूचना मिलते ही मौके पर पहुँची और मामले की चांच में जुट गई कितना का चोरी हुआ है लगवग क्या क्या चोरी हुआ है लगवग तब इमाउंट कितना का हुआ होगा और नगत पैसा भी था परशासन आया था तीन बज़े के बीच के रात में लगवग कितने का लगवग लूट किया है 30 किलो चांदी है और एक किलो सोना सोना था दोनों को टोर के लगवग 25 से 30 लाख रुपया का सोना चांदी मिला के था कुछ कहता जो चोरी किया घटना में सुनने में आया है कि चोकिदार को बंधक भी बनाया गया था चोकिदार के माल ने यह पूरा पुलीस महकमा इसमें कह दिए चोकीदार को ने पुलीस को मार रहा है तुब हर के राजनीती रणीतिकायर प्रीशंतकいつों के केंदरी मंतरी पियुश को तो आपको पता चला कि जबकि अन्य राजियों में बिहारी का मतलब बेवकुफ मजदूर होता है हालांकि केंद्री मंत्री ने बाद में अपना बयान वापस ले लिया बिहार के लोगों को तो हर दिन ये गाली सुनी है जो लोग बिहार के बाहर जाके काम करते हैं उनको लोग कहते हैं कि बिहारी मतलब बेवकुफ बिहारी मतलब अंपड़ बिहारी मतलब मजदूर बिहार जो सब्द ही है वो गाली है बिहारी सब्द ही गाली है और नहीं की सरकारों को इस पर कोई फर्क पड़ता है और नहीं के लोग उसके लिए जागरत हो रहे जो पूर और यहांके नेताओं ने इस पूरे जमीन को इस पूरे राज्य को मजदूर बनाने का फ्रैक्टरी बना दिया है उपहास का मिश्य बना दिया है यहांके जो नेता है वो सर्ट के उपर गंजी पढ़ कर बेवकुपी बने वक्तविदे कर और ना समझी की बात कहकर खुद का मजाक बनाते हैं, अपने लिए राजरितिक रोटी सेखते हैं, बिना ये समझे हुए कि इससे बिहार राज्य का, बिहार राज्य के लोगों का कितना बड़ा मजाक हो रहा है। बता दे इस दोरान लोगों में जम कर आक्रोश देखने को मिला। आज के लिए बिहार की खबरों में बस अतना ही देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे प्राइम टीवी। आप देख रहे हैं प्राइम टीवी। सच साहस सरोकार। क्या आप घर बैठे कुछ खरीदना चाहते हैं? क्या आप खोच रहे हैं विश्वसनी e-store? तो देर किस बात की? अभी लॉगिन करें skbmarket.in skbmarket.in देश का सबसे तेजी से बढ़ता ओनलाइन शॉपिंग और सर्विस प्लेट फॉर्म है। आपके skbmarket.in से अग तक 3 लाग से जादा संतुष्ट ग्राहक जुड़ चके हैं। हमारा उदेश हिना केवल उत्पात बेचना है, बल्कि आत्म निर्भर भारत का निर्भाव करना है। हम अपनी इसेवा गतिविद्या यानी ओनलाइन व्यवसाय को अब अंतर राश्ट्रे स्तर पर पहुंचाने जा रहे हैं। skbmarket.in शॉपिंग सुकून के साथ। राजनिती से जुड़ी हर एक ख़बर पर होगी हमारी नज़र। जनता के मुद्दो का रखते हैं खयाल हम। पक्ष और वेपक्ष के बीच दिसपक्ष खड़े हैं हम। निसपक्ष और निडर्ता के साथ बात करते हैं हम।